Good morning students, welcome to the Sun Public School Dag online class. Dear students, Hindi व्याकरण कक्षा चार की इस पुस्तक में हमने अध्याय एक कंप्लीट कर लिया है, भाषा व्याकरण। आज हम varn vichar, varn vichar के बारे में पढ़ेंगे, सो ध्यान से देखें कि varn vichar किसे कहते हैं, वर्ण क्या है, इन सारी चीज़ों इन सारी चीज़ों को हम विस्तार से पढ़ेंगे। देखिए पेज नंबर चार, ए सॉरी पेज नंबर आठ, मूल ध्वनि की सबसे छोटी इकाई को वर्ण नाम दिया जाता है। मूल ध्वनि की सबसे छोटी इकाई को वर्ण नाम दिया जाता है। जैसे जल, जल ज अ ल अ, अर्थात ज के नीचे हलंत, फिर अ, दोनों मिलकर ज। इस तरह से नमक का भी है, राम का भी है। बोलते समय हमारे मुख से ध्वनियां निकलती हैं। प्रत्येक ध्वनि को लिखने के लिए एक चिन्ह होता है। किसी ध्वनि का लिखित रूप ही वर्ण कहलाता है। किसी ध्वनि को हम लिखित रूप में लिखते हैं तो उसे वर्ण कहते हैं। परिभाषा देखें, वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और खंड न किए जा सके वर्ण कहलाती है। ध्वनियों वर्णों के सार्थक समूह को ही शब्दों का निर्माण करते हैं। ध्वनियों अर्थात वर्णों के सार्थक समूह के द्वारा ही शब्दों का निर्माण किया जा सकता है। छोटी से छोटी भाषा की वह इकाई जिसके खंड नहीं किए जा सके उसे वर्ण कहते हैं। अब बात आती है स्टूडेंट्स वर्णमाला की। वर्णमाला किसे कहा जाता है? हिंदी की वर्णमाला इस प्रकार है। स्वर अ से लेकर ओ तक, जिनकी संख्या मूलतः ग्यारह है, अर्थात अ आ इ ई, जिसको हमने अच्छे से पढ़ रखा है। व्यंजन क से लेकर अह तक, ये हमारे व्यंजन माने जाते हैं। वर्णमाला में दो प्रकार के वर्ण होते हैं, स्वर जिसे वोवेल्स कहते हैं, व्यंजन जिसे कॉन्सोनेंट कहते हैं। स्वर, अब बात यह आती है कि स्वर क्या है। स्वर तो ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करते समय मुख से निकलने वाली वायु के मार्ग में कोई रुकावट नहीं आती, उन्हें स्वर कहते हैं। जैसे अ, किसी प्रकार की रुकावट नहीं, आ, ई, उ, ऊ, री, ए, ए, ओ, औ। स्वरों के भेद, स्वर के दो प्रकार से भेद होते हैं, ह्रस्व स्वर शॉर्ट वोवेल्स, दीर्घ स्वर लॉन्ग वोवेल्स। ह्रस्व स्वर, ह्रस्व का अर्थ होता है छोटा या कम। जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है, जिन स्वरों के उच्चारण करने में कम समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। ह्रस्व स्वरों की संख्या चार है, अ, इ, उ, री।
दीर्घ स्वर। अब दीर्घ स्वर किसे कहते हैं? दीर्घ शब्द का अर्थ है बड़ा या अधिक। जिन स्वरों के उच्चारण में अधिक समय लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। दीर्घ स्वरों की संख्या सात है। आ, ई, उ, ए ए, ओ, औ, आ। अर्थात दीर्घ स्वर जो होते हैं उनका अर्थ होता है बड़ा या अधिक। अब बात आती है मात्राएं। मात्राएं किसे कहते हैं? जब कोई स्वर किसी व्यंजन से पहले आता है तो उसका रूप अपरिवर्तनीय रहता है, परंतु व्यंजन के बाद आने पर स्वर का रूप बदल जाता है। इस बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं। जैसे अ, आ, आज, ई, ईद, आ, काम, बीन, कील आदि। स्वर मात्राएं, मात्राओं का प्रयोग इस टेबल को देखकर हम कर सकते हैं। जैसे क, मा आ की मात्रा का प्रयोग करें, का, की की, कु कु, तो ऐसे बच्चों आप इसको कंप्लीट करें। देखें अब अगला व्यंजन, कॉन्सोनेंट। व्यंजन किसे कहते हैं? ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में स्वरों की सहायता ली जाती व्यंजन कहलाते हैं। ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में स्वरों की सहायता ली जाती है व्यंजन कहलाते हैं। व्यंजन के दो भेद, व्यंजन के भेद। व्यंजनों को मुख्य रूप से तीन वर्गों में बांटा गया है। व्यंजनों को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है। स्पर्श व्यंजन, अंतःस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। स्पर्श, अंतःस्थ और ऊष्म व्यंजन। स्पर्श व्यंजन म्यूट्स। स्पर्श का अर्थ है छूना। जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय जीभ मुख के विभिन्न भागों का स्पर्श करती है उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। इन्हें पांच वर्गों में बांटा गया है। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प। जो कंठ, तालु, मुर्दा, दांत और होठ से इनका उच्चारण होता है। ध्यान से देखें। अंतःस्थ व्यंजन, अंतः का अर्थ होता है भीतर या बीच में तथा स्थ का अर्थ होता है स्थित। जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय जीभ मुख के भीतर किसी भाग का पूरी तरह से स्पर्श नहीं करती है उन्हें अंतःस्थ व्यंजन कहते हैं। इनके उच्चारण में सांस का अवरोध बहुत कम लगता है। इनकी संख्या चार है। य र ल व, अर्थात इनकी संख्या चार है। य र ल व। ऊष्म व्यंजन, ऊष्म का अर्थ है गर्म। जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से बाहर ऊष्मा गर्म वायु निकलती प्रतीत होती है उन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। इनकी संख्या चार है। श, स स स, ह। डियर स्टूडेंट्स, आज हम यहीं तक करेंगे। आप अच्छे से इस वीडियो को देखें और इसको याद करें। सो थैंक्स, धन्यवाद।